मर्द्य प्रदेश से ही खबरदार करती हमारी अगली खबर है जहां गोवंच से खुरूरता हुई है जहां सतना में बहती नदी की तरफ गायों को हाक दिया गया और फिर नदी के तेज बहाओ में गाये बह गई गई वाइरल हुआ ये वीडियो मंगलवार शाम का बताया गया है जहां सतना में कुछ लोगों ने नदी की तेज बहाओ की तरफ गायों को भीज दिया नदी की तरफ गायों को ले जाने और फेकने वाले चार लोग गिरफ्तार हुए हैं मर्द्य प्रदेश गो राज्य है जहां क सफारी तक बनाई गई लेकिन फिर भी क्या लोग गोवन्ष को ही अब यू मरने के लिए नदी में बहादे रहे हैं ताकि खुद छुटकारा पाएं या फिर इसके पीछे किसी की आप राधिक साजिश है हम लोगों को यह सूचना मिली थी कि रहगाओं मोर हर्दुआ मज्छोल के पास जो सतना नदी पर रेल्वे ब्रिज बना हुआ है उसके नीचे कुछ व्यक्ति आवारा मवेश्यों आवारा पश्यों को मार पीट कर पानी में धकेल रहे हैं जब पुलिस को इस चीज की कि पुछना मिली तो हम लोग मोके पर पहुँचे बहां पर तजदीग करने के बार चार लोगों को खिलाफ हमने मुकदमा दर्ज किया है इन चार लोगों में तीन हर्दुआ मर्जोल के निवासे में जिन में बेटा बागरी उफ सुखेंद्र बागरी, रामपाल चोधरी और रवी बागरी, तीन ये लोग हैं और एक अन्य नाबाले ब्यटती हैं, इन चारो के विरोत, धारा 325 BNS, और मध्य प्रदेश, गोवंच, वद्ध प्रतिशेद अधिनियम की धारा 4.09 के तेर, मुकदमा कायम किया गया है, चारो आरोपियों के खिलाफ विधी संगत कारव तकी तीन्ख एक रूदेश, और महत आरोपियों के विरोतिश, टॉक्त विरोतो आरोपियों की धन्य प्रतिश भ स्वर्देश, टीनियम की प्रस्टेश, विरो ब्रतिशन प्रतिशन प्रतिश